प्यारे बच्चों, आज हम एक चींटी की और एक टिड्डी की कहानी पढ़ेंगे। तो कोई नया लफ्ज़, कोई नया वर्ड्स आए तो आप उसको अपनी अपनी नोटबुक में नोट करके उसको याद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। द आंट, आंट कहते हैं चींटी को, and the grasshopper, grasshopper कहते हैं टिड्डी को। तो चींटी और टिड्डी की कहानी। इसमें क्या होता है इस कहानी के अंदर कि चींटी जो है गर्मियों के मौसम में जबकि धूप तेज़ होती है तो खाना इकट्ठा करती है, खाना इकट्ठा कर कर के अपने घर में रखती है, और जो कि टिड्डी है वो मौज कर रही होती है, मस्ती ले रही होती है। तो टिड्डी चींटी से कहती है कि आप इतनी गर्म सख्त मेहनत क्यों कर रहे हो? तो चींटी कहती है कि तुम्हें भी करना चाहिए। तो टिड्डी कहती है मेहनत मत करो, आओ हमारे साथ मस्ती करो। चींटी जो है टिड्डी की बात पर तवज्जो नहीं देती है और वो अपने काम में लगी रहती है। फिर जब सर्दी का मौसम आता है तो चींटी जो है अपने घर में बैठकर आराम से खाती है। अब टिड्डी चारों तरफ खाना तलाश करती है तो टिड्डी को खाना नहीं मिलता है। अब चींटी के पास आकर भीख मांगती है कि मुझे खाना दे दो। तो चींटी कहती है कि मैंने बहुत मेहनत के साथ, हार्ड वर्क के साथ इस खाना को जमा किया है, तुम मज़े मज़े कर रहे थे ना, और ले लो, मस्ती कर लो। चींटी और grasshopper story. Grasshopper कहते हैं टिड्डी को। Once on a bright summer sunny day, once एक दफ़ा, ब्राइट कहते हैं रोशन चमकदार, समर गर्मी, इसमें जो ऐसा लगा हुआ है ये का के माना देता है। सनी डे यानी सूर्य वाला दिन, जिस दिन धूप होती है। एक दफ़ा गर्मियों के चमकते हुए धूप वाले दिन में, या यूँ कह सकते हैं एक दफ़ा गर्मियों के मौसम में, grasshopper was singing, grasshopper कहते हैं टिड्डी को, कि टिड्डी गा रही थी, गाना गा रही थी। Then he saw, तभी उसने देखा, एन आंट, एक चींटी को, वर्किंग हार्ड, सख्त मेहनत करते हुए, टू कलेक्ट फूड, फूड को जमा करने के लिए, यानी फूड को जमा करने के लिए वो सख्त मेहनत कर रही थी। The grasshopper said, टिड्डी ने उससे कहा, why do you work so hard in summer, गर्मियों में, गर्मियों के मौसम में तुम इतनी मेहनत क्यों करते हो?
Summer are for fun, summer तो गर्मी तो जो है वो एंजॉय के लिए, फ़न के लिए है, रिलैक्सेशन आराम के लिए है, एंड एंजॉयमेंट और मस्ती करने के लिए है। Come let us sing and enjoy, तो आ जाओ, चलो आओ हमारे पास, गाए और मस्ती करें। बट आंट सैड, लेकिन चींटी ने कहा, I am collecting food for the winters, मैं सर्दियों के लिए, सर्दियों के लिए क्या कर रही हूँ, खाना इकट्ठा कर रही हूँ। And I recommended you to do the same, और मैं तुम्हें सलाह देती हूँ इसी तरह करने का कि तुम भी आ जाओ, तुम भी मेहनत करो। Grasshopper said we have got plenty of food at present, तो टिड्डी कहती है कि एट प्रेजेंट इस वक्त हमारे पास खानों का अंबार है, <clears throat> यानी खाना काफ़ी है, खुराक हमारे पास काफ़ी है। Why bother about winter now, तो क्यों मेहनत करेंगे हम सर्दी के बारे में भी, तो सर्दी के लिए हम क्यों मेहनत करें। द आंट बॉदर कहते हैं परेशानी को, परेशानी मुश्किल का सामना करना। द आंट चींटी इग्नोर्ड हिम, तो चींटी जो है उस, उस पर इग्नोर करती है, यानी कि नज़रअंदाज कर देती है। And went on its way, और वो चली जाती है अपने रास्ते पर, यानी अपने काम में लग जाती है। व्हेन द विंटर कैम, जब सर्दी का मौसम आता है, grasshopper and grasshopper had no food to eat, तो ग्रास होपर के पास यानी टिड्डी के पास खाने के लिए कुछ नहीं होता है। ही सॉ द एंट, उसने देखा चींटी को, उस चींटी को, एंड बेग्ड फॉर फूड, और वो भीख मांगती है खाने के लिए। बट she said, लेकिन उसने कहा, व्हेन आई वर्क हार्ड, मैंने सख्त मेहनत किया है, यू एंजॉय, तुमने मस्ती की है। देन ग्रास होपर लर्न, तभी जो है टिड्डी ने सीख लिया हिज लेसन, अपने सबक को, द हार्ड वे, मुश्किल से। तो अब इसने मेहनत करी चींटी ने, तो वो आराम कर रहा है सर्दी के मौसम में, यानी उसने गर्मियों के मौसम में सर्दी के लिए खूब खाना इकट्ठा करी और टिड्डी ने खाना इकट्ठा नहीं किया बल्कि मस्ती करी, तो अब जो है उसको मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। <clears throat> इसलिए हर आदमी को, हर आदमी को चाहिए कि मुश्किल के सामने के लिए आसानी का सामान पहले से ही तैयार करके रखे। तो प्यारे बच्चों, ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching.